हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जब किसी का बीपी बहुत अधिक बढ़ा होता है यानी हाइपरटेंशन की कंडीशन है तो उस स्थिति में डॉक्टर द्वारा कौन कौन सी मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है। जो नॉर्मल बीपी है यानी नॉर्मल रेंज है 120 अपॉन एट्टी होनी चाहिए। अगर इससे अधिक आती है तो हम उसे हाइपरटेंशन की स्थिति में रखेंगे। इसकी वैल्यू कुछ भी आ सकती है 120 से ज़्यादा, जैसे 170 अपॉन 110 आ रही है, 140 अपॉन 85 आ रही है, 160 अपॉन 125 120 आ रही है, तो सभी रेंज को हम हाइपरटेंशन की स्थिति में रखेंगे। हाइपरटेंशन यानी high blood pressure को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर कौन कौन सी मेडिसिन जनरली प्रिस्क्राइब करते हैं। हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए बहुत सारी दवाइयाँ उपलब्ध है, लेकिन जनरली जो ज़्यादातर उपयोग की जाने वाली दवाइयाँ हैं हम उन्हीं की यहाँ बात करेंगे। पहली दवाई है Amlodipine टेबलेट, जो कि सिंगल सॉल्ट में अवेलेबल है। ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर होती है जो कि two point five M G, five M G और टेन एम जी में मिल जाती है। शुरुआती तौर पर 2.5 और 5 एम जी की टेबलेट डॉक्टर द्वारा पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। अगर इन दवाइयों से पेशेंट ठीक नहीं होता तो उस स्थिति में 10 एम जी की टेबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है। ये टेबलेट दिन में एक बार लेने के लिए कहा जाता है। अगर एक बार से पेशेंट ठीक नहीं होता है तो दो बार इसे लेने के लिए कहा जाता है। इस दवाई को मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के पहले भी लिया जा सकता है और पेशेंट की स्थिति के अनुसार इसे बाद में भी लेने के लिए कहा जाता है। दूसरी दवाई है टेलमिसार्टन। टेलमिसार्टन दवाई जो कि 20 एम जी और 40 एम जी में अवेलेबल होती है, जो कि हार्ट, किडनी, अन्य समस्याओं को भी प्रिवेंट करती है। ये दवाई एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर होती है जो कि ब्लड वेसल्स को रिलैक्स करके काम करती है, जिससे कि जो ब्लड प्रेशर है नॉर्मल स्थिति में आने में मदद मिलती है। अगली दवाई है लोसार्टन। लोसार्टन दवाई एंजियोटेंसिन ब्लॉकर होती है। ये दवाई भी ब्लड वेसल्स, किडनी और हार्ट में इसके रिसेप्टर होते हैं जो कि हार्ट और किडनी की समस्याओं से भी ये हमें बचाती है। लोसार्टन टेबलेट 25 एम जी और 50 एम जी में मिल जाती है। अगली दवाई है एनालेप्रिल टेबलेट। ये टेबलेट angiotensin converting enzyme inhibitor होती है जो कि वीन्स और आर्टरी को रिलैक्स करके हमारे बीपी को नॉर्मल लाती है।
एनालेप्रिल टेबलेट 2.5 mg, 5 mg और 10 mg में मिल जाती है। अगली दवाई है रेमिप्रिल। रेमिप्रिल दवाई 2.5 mg में बहुत अधिक लिखी जाती है। अगर ये दवाई काम ना करे या पेशेंट का बीपी नॉर्मल नहीं आ रहा है तो उस स्थिति में 5 mg की टेबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है। ये भी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर होती है। अगली दवाई की हम बात करें तो ये कॉम्बिनेशन में होती है जिसमें कि सॉल्ट कंपोजिशन होता है, जिसमें कि पहली दवाई है अम्लोडिपिन होती है, साथ में अम्लोडिपिन और एटिनोलॉल का कॉम्बिनेशन होता है, जिसमें अम्लोडिपिन 5 mg और एटिनोलॉल 50 mg के कॉम्बिनेशन में होती है। अगली टेबलेट की बात करें तो इसमें लोसार्टन और हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड टेबलेट ज़्यादातर लिखी जाती है। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ईश्वर से प्रार्थना है आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।